डाउट्रेट पर होगा अब आपके सारे फिसिक्स के वेश्टिन माच्जाउब्स का सफाया बस अपने फोन से कुशन की फोल्टो कीचो अपकर आपकर और तुरंच वीडियो सिलुशन पाओ डाउलोड कीजिए डाउट्रेट आप अभी या फिर वाच्साप कीजिए अपने है यह अपने एंजी फोल्ट से इस पूरे सिस्टम को नीचे खीचने की और कोसिस करेगा तो हम इस कुश्चन में यहां निकालना है कि हम कितना इस कैपिटल एम का मास रखे ताकि जब यह नीचे जाए तो यह जो छोटी मास है यह अपने वेज से कॉंटेक्ट ना छोड़ अपने यह जो वेज से है कॉंटेक्ट ना छोड़े इन अदर वर्ड्स यह स्लिप ना करे तो हमें करना क्या है हमें बेसिकली एनी टाइम इस पे एक नॉर्मल यह जो एम्टू है यह इस पर एनी टाइम एक नॉर्मल लगाए रखे हमें यह इन्शेओर करना है अगर हमारा अगर नॉर्मल जीरो हो गया तो हमारा कॉंटेक्ट छुट जाए रहा तो मैं क्या करता हूं मैं स्मॉल एम वन की एक एफ- बीडी बनाता हूं यह स्मॉल एम यह रखा हुआ है इस पर तो हमें एन्शेओर करना है कि यह नॉर्मल यह लगे अब होगा क्या इसके अलावे क् इस direction में M1G sine 30 degree दी हुई है inclination तो यह M1G sine 30 degree इस direction में लगेगी और क्या होगा इसके अलावे M1G उसी का component मैंने लिख दिया यह M1G है बाकी हमें friction नहीं consider करना है क्यों क्योंकि इसमें दे रखा है all the surfaces are frictionless मैं करता हूँ अब force balance यह लिजे मैंने यह ब्रॉक कर दिया तो अगर यह 30 degree है तो इसके कारण यह वाला जो angle होगा यह भी 30 degree हो जाएगा मैं force balance करता हूँ along vertical vertical में vertical में क्या-क्या है N का cosine component N cos 30 degree is equal to Mg जो M1 G है यह हो गया अब horizontal direction में क्या होगा जैसा कि मैंने पहले कह था wrist से जैसे ही छोड़ेंगे तो यह accelerate होगा तो मैं इसे माल लेता हूँ यह acceleration A से नीचे की तरफ जाएगा अगर यह acceleration A से नीचे की तरफ जाएगा तो अब मैं क्या लिखता हूँ पहले तो मैं इसके FBD से along horizontal लिख लेता हूँ horizontal direction में क्या होगा N का sinusoidal component यानि N sin 30 degree is equal to mass into acceleration यह जो accelerate करेगा यह वाला जो system है यह जो accelerate करेगा अब आप इससे confuse हो सकते हो कि मैंने A1 इस direction में दिखाई हुई है तो मैं इस direction में कैसे balance कर रहा हूँ यह actually मैं कह रहा था कि यह जो total system है यह A1 से इस तरफ जाएगा तो मतलब basically वो एक linear acceleration करेगा यह जो total system है यह linear acceleration करेगा ऐसा नहीं है कि यह M1 mass जो है यह contact छोड़ कर नीचे की तरफ जाने लगेगा मैंने वो दिखाने की purpose से A1 दिखाया था so it is a linear acceleration A1 तो अब मैं dividing divide कर देता हूँ इसे N sin 30 degree upon N cos 30 degree N cos 30 degree तो जब divide करेंगे तो आजाएगा M A basically यह M1 A है तो M1 A upon M1 G तो यह मेरा हो गया 10 30 degree is equal to A by G तो यहां से मेरी acceleration की value आगए G into 10 30 degree यानी G upon 3 meter per second square यह हो गया overall acceleration हमें अब यह capital M यानी यह mass निकालना है तो मैं ऐसा करता हूँ इस acceleration को net force divided by mass कर देता हूँ net force divided by mass तो यह acceleration में net pulling force क्या क्या है तो एक ही pulling force है यह capital M की जो mg आएगी capital mg तो capital mg की होज़े से ही यह नीचे जाएगा mass में मैं सारे masses लेज़ेता हूँ capital M small m1 plus small m2 तो अब equal कर देना है हमें तो यहां था g upon root 3 is equal to mg upon capital M plus m1 plus m2 जी cancel out हो गया तो यहां से capital M की value आ गए capital M में एक relation आ गया actually capital M plus m1 plus m2 upon root 3 तो इस equality को जब आप solve कर गया तो आपको capital M की value 6.83 kg आ जाएगी हमें actually में small m1 और small m2 का mass दे रखा है तो वहां से capital M की value आ जाएगी स्यूप्षेट स्फेड़ आप हो तो कोई जाएगी थे खरीक झाल झाल